नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज हम बनाने वाले हैं ये गुजरात के सूरत का फेमस राजा रानी पराठा, जिसे देखकर ही आपको पता लग रहा होगा ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और बनाने में बिल्कुल आसान है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम डो तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है गेहूँ का आटा। ये मेरा आटा थोड़ा सा मोटा है, तो यहाँ पर मैंने एक कप से थोड़ा कम आटा लिया है और जितना हमने आटा लिया है उसका हाफ मैंने यहाँ पर ली है मैदा, और थोड़ा सा डाल देंगे इसके अंदर बेसन। मैदा से हाफ मैंने लिया है बेसन, दो से तीन टेबलस्पून, और हाफ चम्मच डाल देंगे नमक। अब इन सबको थोड़ा सा पहले मिक्स कर देते हैं। अब इसके अंदर डालेंगे हम यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल। आप चाहे तो यहाँ पर बटर या घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, एक से दो चम्मच। अब इसको पहले थोड़ा सा हम मिक्स कर देते हैं। अब इसके बाद नॉर्मल पानी से इसका हम आटा तैयार करेंगे और यहाँ पर हम मीडियम सॉफ्ट डो तैयार करना है इसका, एकदम बहुत ज़्यादा हार्ड बिल्कुल नहीं करना है, जितना हो सके सॉफ्ट ही रखेंगे। और यहाँ आटे को अच्छे से हम गूँथ लेंगे और इसमें यहाँ थोड़ा सा ऑयल और डाल देते हैं थोड़ा सा, ताकि इसको गूँथने में आसानी हो और एकदम अच्छा सॉफ्ट आटा तैयार हो जाए हमारा। अब इसको हम कुछ देर गूँथने के बाद ऐसे ही रख देंगे ढककर, और देखिए एकदम सॉफ्ट है हमारा आटा। अब इसको छोड़ देते हैं ऐसे ही ढककर और दूसरी तरफ स्टफिंग तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमने ये लिया है पत्ता गोभी बारीक काट कर, और ये हमने ली है यहाँ पर गाजर को ग्रेट करके लिया है कुछ। ये मैंने लिया है एक शिमला मिर्च बारीक कटी हुई। ये मैंने यहाँ पर हरी प्याज को बारीक काट कर लिया है, अभी सीज़न है तो मैंने हरी प्याज भी ली है। और एक से दो हरी मिर्च बारीक कट करके, एक प्याज बारीक कटा हुआ, और ये मटर बॉईल की हुई, और ये मैंने स्वीट कॉर्न को भी थोड़ा बॉईल करके लिया है यहाँ पर। और यहाँ पर मैंने एक से दो आलू भी लिए हैं बॉईल करके, तो इनको पहले हम थोड़ा सा इस तरह ग्रेट कर लेंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। आप चाहे तो इसमें कोई भी वेजिटेबल का इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी पसंद के अनुसार, जैसे सीज़न है तो उस हिसाब से ले सकते हैं आप। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नमक, और ये एक चम्मच धनिया पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच कोई भी मसाला ले सकते हैं, गरम मसाला वगैरह, और थोड़ा सा डाल देंगे इसके अंदर नींबू, जिससे इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर इसको हम थोड़ा सा पहले मिक्स कर देंगे।
और यहाँ पर आप जो भी सब्ज़ी ले, थोड़ा बारीक ही काट कर ले, जैसे आप कुछ भी लेते हैं तो तो सही रहेगा। कुछ बॉईल करके भी और बारीक कट करके भी। अब इसको मिक्स कर लिया मैंने अच्छे से। अब यहाँ पर इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा ये मैंने लिया है हरा धनिया। और इसके बाद यहाँ पर मैंने लिए थोड़ी सी ये प्रोसेस चीज़। आप चाहे तो इसके अंदर पनीर चीज़ जो भी डालना चाहें डाल सकते हैं अपनी मर्ज़ी के अनुसार। तो इसको भी हम थोड़ा सा पहले मिक्स कर देते हैं। तो ये हमारी स्टफिंग तैयार हो जाएगी। सबसे पहले हम सरफेस के ऊपर एक लोई को रखेंगे और थोड़ा सा सूखा आटा या मैदा आप ले सकते हैं, थोड़ा इस पर लगाकर अच्छे से इसको थोड़ा पहले बेल ले। पहले हाथ से साइज़ बढ़ा के उसके बाद आप बेलन से थोड़ा सा इसको बेल ले, जैसे आप रोटी बेलते हैं उसी तरह। और इसके बेलने के बाद अब इसके अंदर जो हमने स्टफिंग तैयार की है उसको रखेंगे इसके अंदर। तो यहाँ पर हम खूब सारी स्टफिंग डालेंगे इसमें, एक मोटी सी लेयर बनाएंगे इसकी, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब इसके बाद इसको हम फोल्ड कर देंगे अच्छे से ताकि ये खुले नहीं। और फोल्ड करने के बाद इस तरह हाथ से थोड़ा सा दबाकर आप इसे अच्छे से बंद कर दें और पहले हाथ से थोड़ा दबाकर और फिर इसको हम थोड़ा सा बेलन से बेल लेंगे। और ये बिल्कुल भी यहाँ से स्टफिंग बिल्कुल नहीं निकलेगी अगर आपका आटा सॉफ्ट है तो। अगर यहाँ पर आपका आटा थोड़ा ज़्यादा टाइट होगा तो ये स्टफिंग आपकी निकलने लगेगी। और इसके अंदर आप कितनी भी स्टफिंग कर सकते हैं अगर आपका आटा एकदम अच्छा गुथा हुआ है तो। और देखिए बिल्कुल भी नहीं निकला है। अब दूसरी तरफ मैंने रख दिया था तवा गर्म होने के लिए। अब इस पर थोड़ा सा घी या ऑयल लगा सकते हैं और यहाँ पर रख देंगे इसके ऊपर। अब पकाएंगे इसको हम, जैसे हम पराठा पकाते हैं सेम वैसे ही। आप थोड़ा सा ऊपर घी या ऑयल लगा सकते हैं, मैं यहाँ पर घी लगा रही हूँ। और यहाँ पर थोड़ा सा पकने के बाद हम इसको थोड़ा सा पलट देते हैं दूसरी साइड से। और ये देखिए काफ़ी अच्छा सा कलर आ गया है। तो इस साइड में भी हम इसी तरह थोड़ा सा घी लगा देंगे। ये आपकी पसंद के ऊपर है, आपको अगर ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा लगा सकते हो घी या ऑयल या कम। और इस तरह चारों तरफ अच्छे से हिला हिला कर इसको थोड़ा सा दबा कर भी हम पका लेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से पक जाएगा। और जब फिर से दूसरी साइड इसी तरह पलट देंगे तो अच्छे से हम दोनों साइड से इसको पका लेंगे, सेम जैसे पराठा पकाते हैं वैसे ही। और ये बिल्कुल पक कर तैयार हो गया। अब इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट के अंदर।
अभी गैस की फ्लेम को हमने कर दिया यहाँ पर थोड़ा सा बंद। अब इसको हम देखिए निकाल लेंगे यहाँ पर। मैंने एक प्लेट ली है, इसके अंदर डाल लेंगे। और काफ़ी क्रिस्पी और देखने में दिखाई दे रहा होगा आपको बिल्कुल अच्छे से। अब दूसरा भी इसी तरह बनाकर तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर दोनों हमने पका लिए तो पहले एक को लेंगे, उसके बाद थोड़ा सा हम इसमें कटर से या चक्कू से कट लगा देंगे। जैसे हम पिज़्ज़ा में कट लगाते हैं सेम ऐसे ही पीसेज, ताकि बाद में आपके पीसेज आसानी से निकल जाए। तो इसी तरह आप कट लगा दें। अब इसके बाद देखिए मैं दिखा देती हूँ इसकी स्टफिंग कितनी अच्छी और एकदम बहुत सारी है और बिल्कुल भी बाहर नहीं निकला। ऐसे ही आप देख बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। और यहाँ पर फिर से उसी तवे के ऊपर डालेंगे हम थोड़ा सा घी। अब घी की जगह बटर भी ले सकते हैं और जो स्टफिंग है उसको हम पकाएंगे इसके ऊपर डालकर। इस तरह जब भी आप पकाएंगे तो इसमें एक बहुत ही अच्छा सा स्वाद आ जाएगा और ये बहुत ही अच्छे से पकने के बाद इसमें अच्छी सी खुशबू आएगी। कुछ सेकंड के लिए बस इसे पकाना है ऐसे। और यहाँ पर देखिए ये हमारी स्टफिंग है, ये थोड़ी अच्छी सी पक गई है। अब इसके बाद यहाँ पर इसमें हम डाल देंगे यहाँ पर ये मैंने लिया हरा धनिया थोड़ा सा और गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे। और ये जो मैंने पराठा लिया है उसके ऊपर मैं यहाँ पर टमाटर की चटनी लगा रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ टोमेटो केचप या फिर कोई भी पिज्ज़ा सॉस वगैरह जो भी आपके पास है वो आप लगा सकते हैं, मेयोनीज वगैरह जो भी लगाना चाहे। तो इस तरह लगाने के बाद जो स्टफिंग हमने गरम की थी उसको हम लगा देंगे इसके ऊपर, अच्छी सी एक लेयर बना देंगे पूरे पे। और यहाँ पर देखिए पूरे पे हमने अच्छे से फैला दिया इसको। अब इसके बाद जो हम इसके ऊपर डालने वाले हैं, ये मैंने लिया है चीज़, प्रोसेस चीज़ है मेरे पास तो मैंने यही लिया है। आप चाहे तो यहाँ पर पनीर और चीज़ दोनों भी डाल सकते हैं। इसको थोड़ा सा इस तरह ग्रेट करके डालेंगे तो ये बहुत ही अच्छा लगेगा, पूरे में अच्छे से हम डाल देंगे खूब सारी चीज़। और इसके बाद देखिए हमने खूब सारी चीज़ डाल दी है। अब इसके बाद साइड्स में मैं थोड़ी मेयोनीज भी लगा रही हूँ इसके ऊपर। इस तरह आप कोई भी सॉस वगैरह, चटनी वगैरह जो भी आप चाहे उससे आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है इस तरह।
और जैसे ही थोड़ी हरी चटनी भी हम इस पर लगा देंगे तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा एकदम अच्छा बन जाएगा। इस तरह आप घर पर कोई भी स्पेशल दिन या फिर कभी भी बना सकते हैं, बच्चों के लिए एकदम बहुत ही हेल्दी है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। थोड़ा सारा धनिया भी डाल दिया मैंने। अब इसके बाद देखने में ही आपको दिख रहा होगा एकदम बहुत ही जैसे पिज्ज़ा हो। तो इसको पहले हम तवे के ऊपर थोड़ा सा गर्म कर लेंगे, इससे ये चीज़ भी मेल्ट हो जाएगी। और गर्मा गर्म आपको सर्व करना हो तो थोड़ा उसी टाइम आप गर्म करें। और ये देखिए, अब इसको हम जो पीसेस कट किए थे बहुत ही आसानी से निकल जाएँगे। और देखिए आपको देखने में लग रहा होगा इसके सामने पिज़्ज़ा भी बहुत ही फीका पड़ जाता है, ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। और हेल्दी तो है ही, खूब सारी वेजिटेबल है तो हेल्दी है ही। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक ज़रूर दें मुझे कमेंट करके। और रेसिपी कैसी लगी आप ज़रूर बताएँ और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.